सुप्रभात विद्यार्थियों, आप सभी विद्यार्थियों का हिंदी कक्षा में स्वागत है। आज हम हिंदी पाठमाला में मेरी माँ कविता पढ़ेंगे। सभी विद्यार्थी अपनी हिंदी पाठमाला मिशिका की पुस्तक निकाल लीजिए। पृष्ठ क्रमांक बहत्तर पर आ जाइए। पाठ अठारह, मेरी माँ।
तो बच्चों, यह कविता किस पर आधारित है? यह कविता माँ पर आधारित है। तो सबसे पहले हम कविता पढ़ लेते हैं। मेरी माँ है सबसे अच्छी, मैं हूँ उनकी सुंदर बच्ची, करती मेरा सारा काम, हरदम मेरा रखती ध्यान, बड़े प्यार से मुझे उठाती, गोदी लेती गले लगाती, जब भी कुछ होती कठिनाई, हर संकट से मुझे बचाती, नई कहानी रोज सुनाती, नए खिलौने मुझे दिलाती, मेरी माँ है सबसे प्यारी, मैं हूँ उनकी राज दुलारी। पहली पंक्ति में बच्ची क्या कहती है, आइए पढ़ते हैं। मेरी माँ है सबसे अच्छी। माँ कैसी है? माँ सबसे अच्छी है और मैं उनकी सबसे सुंदर बच्ची हूँ। मेरी माँ मेरा सारा काम करती हैं, हरदम यानी रोज मेरा रखती ध्यान। मेरा मतलब बच्ची कहती है कि मेरी माँ जो है वो सबसे अच्छी है और मैं उनकी सुंदर बच्ची हूँ। मेरी माँ मेरा सारा काम करती है, वे रोज मेरा ध्यान रखती हैं। बड़े प्यार से मुझे उठाती, गोदी लेती, गले लगाती, जब भी कुछ होती कठिनाई, हर संकट से मुझे बचाती। बच्ची कहती है कि जब मैं सुबह उठती हूँ तो माँ मुझे बड़े प्यार से उठाती हैं, गोदी लेती हैं, गले लगाती हैं और जब भी कुछ होती कठिनाई, कठिनाई का अर्थ है परेशानी। बच्ची कहती है कि जब भी कोई परेशानी होती है, हर संकट, संकट यानी मुसीबत, माँ मुझे हर मुसीबत से बचाती है। नई कहानी रोज सुनाती, नए खिलौने मुझे दिलाती, मेरी माँ है सबसे प्यारी, मैं हूँ उनकी राज दुलारी। बच्ची कहती है कि मेरी माँ मुझे नई रोज कहानी सुनाती है, नए खिलौने मुझे दिलाती हैं। मेरी माँ है सबसे प्यारी, मैं हूँ उनकी राज दुलारी। तो बच्चों, माँ कैसी है? माँ सबसे अच्छी है। वे क्या करती हैं? वे बच्ची का यानी मेरा सारा काम करती हैं। वे रोज क्या सुनाती हैं? वे रोज कहानी सुनाती हैं, नई कहानी रोज सुनाती हैं। और माँ रोज क्या दिलाती है? माँ रोज खिलौने दिलाती है, नए खिलौने दिलाती हैं। ठीक है बच्चों, माँ क्या दिलाती है? माँ नए खिलौने दिलाती हैं। किसे? बच्ची को। और माँ जो है वह सबसे प्यारी है और बच्ची उनकी क्या है? बच्ची उनकी राज दुलारी है। ठीक है बच्चों, सभी स्टूडेंट्स पेज नंबर सेवेंटी सिक्स पर आ जाइए। हंसो, हंसाओ। तुम मेरी बहन हो। बिल्ली कहती है, कैसे? गाय कहती है, अरे लोग मुझे माता और तुम्हें मौसी जो कहते हैं। बिल्ली हा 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 हंसने लगती है। यहाँ पर शिक्षिका और विद्यार्थी के बीच बातचीत हो रही है। शिक्षिका प्रश्न पूछती है, पंद्रह फलों के नाम बताओ। विद्यार्थी कहता है, संतरा, सेब, आम। शिक्षिका पूछती है, पर ये तो तीन है। विद्यार्थी कहता है, एक दर्जन केले ले लो, हो गए पंद्रह। हाँ भी विद्यार्थी पेज नंबर सेवेंटी सेवन पर आ जाइए, उल्टा सीधा कविता पढ़ते हैं। नया जमाना आया, कैसा सब कुछ दिखता उल्टा सीधा, चाँद तैरता पानी में, कैसी है नादानी ये, तारे नाच दिखाते हैं, धरती पर इतराते हैं, रात में सूरज चमक रहा, आसमान में दमक रहा, पेड़ है नीले फूल सुनहरे, दिल के काले उजले चेहरे, बारिश होती टॉफी बरसे, हम सब अब खाने को लपके, परी दे गई खेल खिलौने, सुंदर सुंदर पहने गहने, सपना टूटा आँख खुली, उल्टी बातें नहीं रही, आओ अब स्कूल चले, मिलकर अपना पाठ पढ़े। तो बच्चों, ये जो बच्चा है वह सो रहा है और सपने में यह सब देख रहा है कि सब कुछ उल्टा सीधा उसे सपने में दिखाई दे रहा है। उसे बच्चे को चाँद कहाँ दिखाई दे रहा है? बच्चे को चाँद पानी में तैरता हुआ नजर आ रहा है। और तारे जो है वह क्या कर रहे हैं? तारे नाच दिखा रहे हैं किसे? बच्चे को। और धरती पर तारे आकर इतरा रहे हैं। रात में जो सूरज है वह चमक रहा है, आसमान में दमक रहा है। पेड़ जो है वह नीले हो गए हैं, फूल जो है वह सुनहरे तरह, सुनहरे कलर में चमक रहे हैं। बारिश जो हो रही है वो किसकी हो रही है? टॉफियों की बारिश हो रही है। और सारे बच्चे क्या कर रहे हैं? खाने को लपक रहे हैं। परी दे गई, क्या दे गई? परी बच्चों को खेल खिलौने दे गई और सुंदर सुंदर गहने पहनने के लिए दे गई। जैसे ही बच्चे की आंख खुली, सारी उल्टी बातें अब नहीं रही। अब बच्चा उठ जाने के बाद क्या होता है? सारे सपने टूट जाते हैं और जो भी उसने उल्टे सीधे सपने देखे थे वह सब उड़ जाते हैं। बच्चा कहता है, आओ अब स्कूल चले, मिलकर अपना पाठ पढ़े। तो बच्चों, इस तरह से पेज नंबर 76 और पेज नंबर 77 आपको पढ़ना है, ठीक है बच्चों। और पेज नंबर सेवेंटी टू के आधार पर आपको असाइनमेंट दिया जाएगा, जिसे पूर्ण करके आपको कल सुबह 10 बजे से पहले जमा करना होगा। धन्यवाद।